हम लोग बात कर रहे हैं भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने अपरदन के अभिकर्ता के बारे में बात की थी और आज की इस क्लास में हमें मौसम और जलवायु के बारे में विस्तार से चर्चा करनी है। और ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और आपके स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। इनमें आप देखते हैं वनडे एग्जाम भी कवर हो जाएगा आपका। अगर आप लोग स्कूल टाइम में हैं या कॉलेज टाइम में हैं और आपके सिलेबस में अगर भौतिक भूगोल चैप्टर है तो आप लोग इस क्लास को देख सकते हैं। एक क्लास आप लोगों के लिए उपयोगी हो सकती है। और जो आप देखते हैं कि UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स का जो सिलेबस है ना, उसे कवर करवाया जा रहा है। और एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो पूरा सिलेबस, चाहे आप देखिए इतिहास हो, संविधान हो, भूगोल हो, इकोनॉमी, अर्थशास्त्र हो, विज्ञान हो, सभी क्लासें आपको वहां क्रम से मिल जाएंगी। वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले एक हम बता देते हैं आपको कि मौसम और जलवायु होता क्या है, इनमें अंतर क्या होता है, क्या होता है, अंतर क्या होता है। अगर देखिए हम लोग सबसे पहले मौसम की बात करें, किसकी, मौसम की बात करें, तो किसी विशेष स्थान पर किसी खास समय में वायुमंडल की जो स्थिति होती है ना, उसे आप लोग मौसम कहते हैं। क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। और इसमें आप देखते हैं वायुमंडल की स्थिति में उस विशेष स्थान का तापमान हो, आर्द्रता हो, वायु प्रवाह हो, दाब हो, कोहरा हो, वर्षा हो, हिमपात हो, इन सभी परिस्थितियां शामिल होती हैं। और किसी स्थान का मौसम परिवर्तनीय होता है, यह दिन और प्रतिदिन भी बदल सकता है। और आप लोग कह देते हैं ना कि आज मौसम बदल गया है, शाम के टाइम आप कह देते हैं अब मौसम बदल गया है, तो उसी तरह की बात हो रही है। फिर आपके मन में आता है जलवायु क्या होती है। तो जलवायु किसी स्थान के वातावरण की लगभग स्थायी दशा को कहते हैं। यानी कि आप देखिए एक स्थान पर जो स्थायी वातावरण है उसी को आप लोग जलवायु कहते हैं। और जलवायु मौसम का ही एक व्यापक रूप माना जा सकता है। और लेकिन आप देखें जलवायु बड़े भौगोलिक क्षेत्र के बड़े कालखंड के लिए प्रयुक्त होता है। और अगर हम लोग दूसरे शब्दों में कहें ना, तो जलवायु में मौसम के सभी तत्व शामिल होते हैं। किसी बड़े क्षेत्र के तापमान, वायु दाब, वायु प्रवाह, आर्द्रता, वर्षा आदि के कम से कम 30 वर्षों के औसत को उस क्षेत्र के जलवायु कहते हैं। और किसी स्थान के जलवायु पर उस स्थान के अक्षांश, सौर प्रकाश, पवन, महासागरीय धाराएं, निम्न तथा उच्च दाब पट्टियां, तूफान आदि द्वारा नियंत्रण होता है।
तो आप देखिए ये इतने जल्दी बदलता नहीं है, तीस साल आप देखते हैं कि उसका आंकड़े लिए जाते हैं। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि इसमें मौसम में जलवायु में क्या अंतर क्या है। तो किसी स्थान का मौसम उस, उस स्थान के तापमान, आर्द्रता, पवन और प्रवाह, वायुदाब, वर्षा आदि के तत्कालिक तत्कालिक प्रभाव को कहते हैं। जबकि जो आप देखते हैं विस्तृत क्षेत्र के लगभग तीस वर्षों के औसत मौसम को क्या कहते हैं, उस स्थान की जलवायु कहते हैं। और किसी स्थान का मौसम समय के साथ परिवर्तनीय भी होता है, जबकि किसी स्थान की जलवायु लगभग स्थायी होती है। किसी स्थान के मौसम पर वहां के तापमान, आर्द्रता, वायु दाब, बादलों की स्थिति, पवन आदि का प्रभाव पड़ता है। और जबकि किसी स्थान की जलवायु पर वो इन सब चीजों के साथ साथ अक्षांश, सौर प्रकाश, महासागरीय धाराएं, वायुदाब पट्टियां, तूफान, ऊंचाई आदि कई चीजों का भी प्रभाव देखने को मिलता है। और जो मौसम होता है ना वो गतिशील होता है, जबकि जो जलवायु होती है वो स्थिर होती है। ठीक है। और किसी स्थान का मौसम बारिश का हो सकता है, गर्मी या ठंडी या तूफान का हो सकता है, पर किसी स्थान की जलवायु स्थायी रूप से नम, ठंडा या गर्म हो सकती है। मौसम छोटे क्षेत्रों और छोटे कालखंडों को व्यक्त करता है, जबकि जलवायु बड़े भूखंडों, बड़े कालखंडों को व्यक्त करती है। और मौसम के अध्ययन को मेट्रोलॉजी कहते हैं, जबकि जलवायु के अध्ययन को आप लोग क्लाई क्लाइमेट क्लाइमेटोलॉजी कहते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। ये आप देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखते हैं एशिया में ये हमारा प्यारा भारत आप लोग देखने को मिलता है। चलिए अब हम लोग किताबी भाषाओं को देख लीजिए कि इसमें क्या मौसम और जलवायु के बारे में बताया गया है। वेदर की अगर हम लोग यानी कि मौसम की बात करें तो आप देखें किसी स्थान पर किसी विशेष क्षण में मौसम के घटकों के संदर्भ में वायुमंडलीय दशाओं के योग को मौसम कहते हैं। तापमान, वायुदाब, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण मौसम के प्रमुख तत्व होते हैं। ये एक दूसरे के साथ क्रिया और प्रतिक्रिया करते रहते हैं। और आप देखेंगे सूर्यातप की मात्रा, मेघाच्छादनता और वर्षण की मात्रा आदि वायुमंडलीय दशाओं को प्रभावित करते हैं। इन मौसमी तत्वों का भिन्न भिन्न स्थानों और समयों समयों का पर अलग अलग प्रभाव होता है। वायुमंडलीय तत्वों के परिवर्तनशील प्रभावों को मौसम के रूप में व्यक्त किया जाता है, जैसे धूप हो गई, गर्मी हो गई, सर्दी हो गई, वर्षा हो गया, तूफान आदि का मौसम। और इनमें से मौसम का प्रत्येक रूप से किसी ना किसी तत्व की ओर संकेत करता है जो किसी स्थान तथा समय विशेष में सर्वाधिक प्रभावशाली होता है। और यही अगर हम लोग दूसरे शब्दों में कहें तो मौसम का एक तत्व अन्य तत्वों से अधिक महत्वपूर्ण होता है और उसी तत्व के आधार पर मौसम को नाम दिया जाता है। और विशेष तत्वों के आधार पर मौसम की प्रमुख परिस्थितियां निम्नलिखित हैं। क्या है? निम्नलिखित हैं। इसमें सबसे पहले अगर आप लोग देखें तो मेघाच्छादन हो गया, और जब किसी दिन, जब किसी दिन आकाश में मेघ छाए हुए होते हैं और सूर्य दिखाई नहीं देता है तो हम कहते हैं कि आज मौसम मेघाच्छादित है, आज बादल है, मौसम बड़ा सुहाना है, आप लोग कहते हैं ना, उसी की बात हो रही है। फिर आप देखते हैं आर्द्र, किसी, जब किसी दिन वर्षा के कारण वायु में आर्द्रता काफी अधिक हो तो उसे आप लोग क्या कहते हैं, आज मौसम बड़ा आर्द्र है। अब वर्षा हो गई उसके बाद आर्द्रता अभी भी है तो उसी की बात हो रही है। उमस, जब आर्द्रता सामान्य से अधिक हो और सूर्य तेजी से चमक रहा हो तो मौसम उमस वाला होता है। और मुझे लगता है कि अगर आप लोग गांव के क्षेत्र में रहते हैं, ग्रामीण इलाके में, तो आप लोगों ने सुना होगा कि बड़ी, आज बड़ी उमस पड़ी हुई है, यानी कि आप देखते हैं कि आर्द्रता भरी पड़ी हुई है, सामान्य से अधिक है, लेकिन सूर्य भी तेजी से निकला हुआ है। वर्षायुक्त, जिस दिन वर्षा खूब हो रही हो तो मौसम वर्षायुक्त होता है, बारिश का मौसम होता है। वायु, ये आप देखेंगे कि जिस दिन तेज वायु चल रही हो उस दिन मौसम वायु अथवा तूफानी होता है। धूपयुक्त, ये धूपयुक्त, तो जिस दिन आकाश में बादल ना हो और सूर्य तेजी से चमक रहा हो तो मौसम धूपयुक्त होता है। कई बार मौसम बड़ी तेजी से बदलता है। उदाहरणतः किसी दिन का मौसम प्रातः धूप वाला होता है, दोपहर को बादल वाला होता है और शाम काल में आप देखें वर्षा होने लगती है। और ये परिस्थिति आप लोगों ने अक्सर देखी भी होगी। मौसम समय तथा स्थान के अनुसार परिवर्तित होता रहता है और एक ही समय में निकटवर्ती दो स्थानों में अलग-अलग मौसम हो सकता है। आप एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाइए, हो सकता है कि आप अपने जहां रह रहे हो उस वहां से आप लोग थोड़ी ही दूर जा रहे होंगे, 5-10 किलोमीटर, मौसम बदल गया। क्या मौसम बदल गया? अगर आप देखेंगे कि मौसम और जलवायु के तत्व देखें, एलिमेंट्स, तो मौसम तथा जलवायु के मुख्य तत्व तापमान, वायुदाब, पवन, आर्द्रता, वर्षण आदि हैं। इन्हीं के आधार, इन्हीं पर निर्भर करती है। उनका संक्षिप्त वर्णन नीचे देख लीजिए आप लोग। इसमें सबसे पहले आप लोग देखेंगे क्या होता है, आपका तापमान होता है। वायुमंडल में संवेद ऊष्मा या ठंड की मात्रा को तापमान कहते हैं। आप लोग कहते हैं कि आज तापमान कितना है। वायुमंडल सूर्याताप तथा पार्थिव विकिरण द्वारा गर्म होता है, सूर्य भगवान के द्वारा। जो आप देखते हैं पृथ्वी जो विकिरण होती है ना, रेडिएशन होती है ना, उसके द्वारा, जिसमें उसका तापमान बढ़ता है। किसी स्थान का तापमान कई कारकों पर निर्भर करता है, जिनमें भूमध्य रेखा से दूरी क्या है उसकी, समुद्र तल से ऊंचाई क्या है, समुद्र तट से दूरी क्या है, समुद्र धाराएं क्या है, प्रचलित पवनें क्या है, भूमि का आप देखें एक तरह से और मेघ क्या स्थिति बनी हुई है। और सामान्यतः तापमान भूमध्य रेखीय ध्रुवों की ओर कम होता है, भूमध्य सागरीय ध्रुवों की ओर। और समुद्र तल से ऊंचाई में वृद्धि होने पर भी तापमान में कमी आती है। मान लीजिए समुद्र तल है, ये ऊंचाई पर आप जाएंगे तो तापमान में कमी देखने को मिलती है। गर्म धाराएं तथा पवन पवनें तापमान को बढ़ाती हैं, जबकि ठंडी पवनें और धाराओं से तापमान में कमी आती है। ये नॉर्मल सी जानकारी है। और ज्यादा ही आप लोगों को विस्तार से पढ़ना होता है ना, तो मैं हमेशा आप लोगों से कहता हूं कि NCERT किताबें हर हाल में आप लोग पढ़ा करिएगा, ठीक है। और सूर्य के ये आप देखेंगे सूर्य के सामने वाले ढालों पर तापमान कम होता है और तापमान में दैनिक और वार्षिक परिवर्तन होते रहते हैं। दैनिक परिवर्तन मौसम से संबंधित है, जबकि वार्षिक परिवर्तन का संबंध जलवायु से है। फिर आप देखते हैं कि वायु दाब आता है। वायुमंडल की वायु में भार होता है जिसे वायुदाब उत्पन्न होता है और समुद्र तल सामान्य परिस्थितियों में वायु का दाब छिहत्तर सेंटीमीटर अथवा एक हजार तेरह दशमलव पच्चीस मिलीबार होता है। और किसी स्थान के वायु दाब में लग तापमान, जलवाष्प, समुद्र तल से ऊंचाई आदि कारकों के अनुसार परिवर्तन होता रहता है। दो स्थानों के बीच वायु दाब में अंतर होने से वायु उच्च वायुदाब वाले क्षेत्र से निम्न वायुदाब वाले क्षेत्र की ओर पवन के रूप में प्रवाहित होती है। और इस प्रकार आप देखें वायुदाब मौसम तथा जलवायु दोनों को ही प्रभावित करता है। फिर आप देखें पवन हो गई, और जब वायु एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर चलती है तो यह पवन कहलाती है। क्या पवन कहलाती है? पवन वायुदाब के विपरीत पर वितरण पर निर्भर करती है। यह सदा उच्च वायुदाब वाले क्षेत्र से निम्न वायुदाब वाले क्षेत्र की ओर चलती है। और विश्व की पिछले पवनों में आप देखें पृथ्वी पर वायुदाब पेटियों की स्थिति के अनुसार ही चलती है। व्यापारिक पवनें, पछुआ पवनें, मानसूनी मानसून पवनें आदि इनके मुख्य उदाहरण हैं। फिर आप देखते हैं आर्द्रता तथा वृष्टि। पृथ्वी के जलीय मार्गों से सदा बाष्पीकरण होता रहता है, जिससे वायुमंडल में आर्द्रता बढ़ती है और वायुमंडलीय आर्द्रता का होना अति आवश्यक है। वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प का अनुकूल परिस्थितियों में संघनन वर्षा हो, हो जाता है और जिससे वृष्टि होती है। हिमवृष्टि, सहि, सहिमवृष्टि, ओलावृष्टि, जलवृष्टि आदि वृष्टि के प्रमुख स्वरूप हैं। जब आर्द्रता रहेगी तो उसमें आप देखते हैं कि क्या होगा, जब वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प का अनुकूल परिस्थितियों में संघनन यानी कि वर्षा होने लगती है, तो उन्हीं की बात हो रही है। और मौसम और जलवायु में वैसे तो परिवर्तन बता चुका हूं, और भी आप लोग देख लीजिए। तो मौसम में किसी सीमित क्षेत्र की वायुमंडलीय दशाओं की लघु अवधि प्राय एक दिन या एक सप्ताह का अध्ययन किया जाता है, जबकि जलवायु में बड़े क्षेत्र की लंबी कई दशकों अवधि की मौसम संबंधी दशाओं के औसत का अध्ययन किया जाता है। मौसम में आप देखिए मौसम वायुमंडलीय तत्वों जैसे तापमान अथवा आर्द्रता में से किसी एक से भी प्रभावित हो सकता है, जल की जबकि जलवायु वायुमंडल के विभिन्न तत्वों के संयुक्त प्रभाव की देन हो सकता है होता है। और मौसम अक्सर बदलता रहता है, जबकि लगभग ये आप देखें जलवायु स्थायी रहती है। मौसम में आप देखें इसका प्रभाव किसी देश के छोटे से भाग में अनुभव किया जाता है, जबकि आप देखें जलवायु जलवायु के प्रभाव को किसी महाद्वीप के विशाल क्षेत्र में देखा जा सकता है। मौसम आप देखें किसी स्थान पर वर्ष में विभिन्न प्रकार के मौसमों का अनुभव किया जा सकता है। जलवायु में आप देखें किसी स्थान पर एक ही प्रकार की जलवायु होती है, देखने को आपको मिलेगी। और जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक अगर आप देखें फैक्टर्स जो आप देख, देखते हैं कि जलवायु को प्रभावित करते हैं, तो आप देखें किसी स्थान या प्रदेश की जलवायु को निम्नलिखित कारक प्रभावित करते हैं। इनमें आप लोग देखेंगे, पहला आप देख, देखेंगे कि अक्षांश अथवा विषुवत वृत्त से दूरी। ये आप देखेंगे कि इसमें और इसमें आप देखेंगे अक्षांश अथवा विषुवत वृत्त से दूरी। तो आप देखें विषुवत वृत्त के निकटवर्ती स्थान जो इसके विषुवत रेखा के पास होंगे उनमें आप लोगों को देखने को मिलेगा निकटवर्ती स्थान दूरस्थ स्थानों की अपेक्षा अधिक गर्म होते हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है विषुवत वृत्त के निकट जो स्थान होगा वो दूरस्थ स्थानों की अपेक्षा अधिक गर्म होगा। और इसका प्रमुख कारण यह है कि विषुवत वृत्त पर सूर्य की किरणें हमेशा लगभग लंबवत पड़ती हैं और शीतोष्ण और ध्रुवीय कटिबंधों में सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं और किसी भी क्षेत्र में लंबवत किरणें तिरछी किरणों की अपेक्षा अधिक संकेंद्रित होती हैं। और इसके अतिरिक्त तिरछी किरणों की अपेक्षा लंबवत किरणों को धरातल पर पहुंचने में वायुमंडल की कम दूरी तय करनी पड़ती है। यही कारण है कि निम्न अक्षांशों में उच्च अक्षांशों की अपेक्षा तापमान ऊंचा रहता है। और विषुवत वृत्त के निकट होने के कारण मलेशिया में इंग्लैंड विषुवत वृत्त से दूर की अपेक्षा अधिक गर्मी पड़ती है। फिर आप देखेंगे दूसरा कारक इसमें है समुद्र तल से ऊंचाई। तो पर्वतों पर मैदानों की अपेक्षा अधिक ठंड रहती है और शिमला अधिक ऊंचाई पर स्थित होने के कारण ही आप देखेंगे जलंधर की अपेक्षा यहाँ काफी ठंडा है और यद्यपि दोनों नगर एक ही अक्षांश पर आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन आप देखिए ऊंचाई के कारण इनमें तापमान में अंतर है। तापमान ऊंचाई बढ़ने के साथ घटता जाता है और प्रत्येक 165 मीटर मीटर ऊंचाई पर अगर आप लोग जाएं तो एक डिग्री सेंटी सेल्सियस तापमान कम हो जाता है और इस प्रकार ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान निरंतर कम होता रहता है। फिर आप देखेंगे इसमें तीसरा कारक है महाद्वीपीयता अथवा समुद्र से दूरी। तो पानी गर्मी का कुचालक है, अर्थात यह बहुत देर में गर्म होता है और बहुत देर में ठंडा होता है। समुद्र के इस समकारी प्रभाव के कारण तट के निकट के स्थानों का ताप परिसर कम और आर्द्रता अधिक होती है और महाद्वीपों के आंतरिक भाग समुद्र के इस समकारी प्रभाव से वंचित रहते हैं और आप देखें वहां ताप परिसर अधिक और आर्द्रता कम होती है। उदाहरणतः मुंबई और नागपुर दोनों लगभग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, परंतु समुद्र के प्रभाव के कारण मुंबई में नागपुर की अपेक्षा तापमान नीचे रहता है और अधिक वर्षा होती है। फिर आप देखते हैं कि विचलित पवनों का स्वरूप, तो समुद्र की ओर से आने वाली पवनें अति अभितट पवनें नमी से युक्त होती हैं और वे अपने मार्ग में पड़ने वाले क्षेत्रों में वर्षा करती हैं और महाद्वीपों के आंतरिक भाग से समुद्र की ओर आने वाली पवनें अप तट पवनें शुष्क होती हैं और वे आप देखेंगे, क्या देखेंगे, वे इसमें आप लोगों को वे बाष्पीकरण में सहायक होती हैं और भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून पवनें समुद्र से आती हैं और वे देश के अधिकांश क्षेत्र पर वर्षा करती हैं और इसके विपरीत शीतकालीन मानसून पवनें स्थल भाग से आने के कारण सामान्यतः शुष्क होती हैं।
फिर आप देखें मेघा आच्छादन, तो मेघविहीन मरुस्थलीय भागों में दिन के समय वायु के अत्यधिक गर्म होने के कारण छाया में भी छाया में भी ऊंचे तापमान पर पाए जाते हैं और रात के समय यह गर्मी धरातल द्वारा शीघ्र विकिरित हो जाती है। और आप देखें मरुस्थलों में दैनिक तापमान ताप परिसर अधिक परिसर अधिक होता है। इसके विपरीत बादलों में घिरे आकाश और भारी वर्षा के कारण तिरुवनंतपुरम में ताप परिसर बहुत कम होता है। फिर आप देखें समुद्री धाराएं भी प्रभाव प्रभावित करती हैं जलवायु को। तो समुद्र समुद्री जल में तापमान और घनत्व की समानता बनाए रखने में समुद्र का जल एक स्थान से दूसरे स्थान को गतिमान रहता है और समुद्री धाराएं जल की गतियां हैं जो उच्च तापमान से निम्न तापमान तथा निम्न तापमान से उच्च तापमान की ओर एक निश्चित दिशा में बहती हैं। गर्म धाराएं तटवर्ती भागों के तापमान को बढ़ाकर कभी-कभी वर्षा में सहायक होती हैं और जबकि ठंडी समुद्री धाराएं तटवर्ती भागों का तापमान कम कर कोहरा उत्पन्न करती हैं। और उत्तरी उत्तरी अटलांटिक महासागर में बर्जन नामक बंदरगाह नॉर्वे में गर्म उत्तरी अटलांटिक महा, महासागरीय प्रवाह के कारण जाड़े में बर्फ के जमने से बचा रहता है। और यद्यपि आप देखें क्यूबेक बंदरगाह अपेक्षा के निम्न अक्षांशों में स्थित है और समुद्र की ओर से आने वाली पवनें गर्म धारा के ऊपर से गुजरते समय गर्म हो जाती हैं। और इसी प्रकार आप देखिए ठंडी धाराओं के ऊपर से गुजरते गुजरने वाली पवनें ठंडी होकर आंतरिक भागों में तापमान को कम करके कोहरा और धुंध उत्पन्न करती हैं। फिर आप देखते हैं पर्वतमालाओं की स्थिति, तो पर्वतमालाएं हवाओं के रास्ते में प्राकृतिक अवरोधक का काम करती हैं और समुद्र की ओर से आने वाली पवनें मार्ग में पवनों के आने पर ऊपर चढ़ने को बाध्य होती हैं और ऊपर चढ़ने पर तापमान गिर गिरने लगता है और ये पवना पवनामुखी मुख ढाल वर्षा रहित होता है और वृष्टि छाया प्रदेश कहलाता है। और इनके कारण आप देखिए पवनें रोकेंगी तो वहां आप देखते हैं कि वर्षा भी अधिक होती है। महान हिमालय बाष्पयुक्त मानसून पवनों को तिब्बत जाने में रुकावट पैदा करते हैं और उत्तर की ओर आने वाली ठंडे ठंडी हवाओं को भारत में आने से रोकती है। जो आप देखते हैं कि जो हिमालय है ना, ये काफ़ी मदद भी करता है और इसी कारण से भारत के उत्तरी मैदानों में भारी वर्षा होती है, जबकि तिब्बत एक स्थायी वृष्टि छाया प्रदेश बना होता है। और भूमि, इसमें आप देखेंगे एक और प्रभाव, भूमि का ढाल एवं अभिमुखता। भूमि के मंद ढाल पर सूर्य की किरणें किरणों का संकेंद्रण होने के कारण ऊपर की वायु का तापमान बढ़ जाता है और तीव्र ढाल पर किरणों के फैलने के कारण तापमान कम होता है। और इसके साथ ही सूर्य के सम्मुख पड़ने वाले पर्वतीय ढाल वाले क्षेत्रों से अपेक्षाकृत गर्म होते हैं और हिमालय पर्वतमाला के दक्षिणी ढाल उत्तरी ढालों की अपेक्षा अधिक गर्म होते हैं। एक और कारक है इसमें मिट्टी की प्रकृति और वनस्पति आवरण। तो मिट्टी का गठन संरचना एवं संगठन उसकी प्रकृति को बताते हैं। ये गुण अलग अलग मिट्टियों में बदलते रहते हैं। पथरीली या रेतीली मिट्टी गर्मी की सुचालक होती है, जबकि काली चिकनी मिट्टी गर्मी को जल्दी सोख लेती है और वनस्पति विहीन मिट्टियों से विकिरण तेजी से होता है और अतः मरुस्थल दिन में गर्म और रात में ठंडे होते हैं। वन विहीन क्षेत्रों की तुलना में वनों से ढके क्षेत्रों में ताप परस्पर कम होता है और इनमें प्रमुख कारकों के सम्मिलित प्रभाव के कारण उच्च अक्षांशों की पश्चिमी तटीय भूमियां पूर्वी तटीय भूमियों की अपेक्षा शीत ऋतु में गर्म रहती हैं और उपोष्ण कटिबंध बंधों के निकट निम्न अक्षांशों की पूर्वी तटीय भूमियां पश्चिमी तटीय भूमियों की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु में गर्म रहती हैं और महाद्वीपों के सीमांतों पर सामान्यतः अनुसमुद्री जलवायु पाई जाती है और महाद्वीपों के आंतरिक भागों में महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि एक इसकी कहानी हो गई मौसम और जलवायु की। अगली क्लास में हम लोग वायुमंडल का जो संगठन है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपका हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग बता सकते हैं। और NCERT जरूर पढ़ लीजिए इन किताबों को पढ़ने से पहले। NCERT आपका बेस मजबूत करती हैं, आपको समझाती हैं और कहते हैं कि आपका बेस मजबूत हो। जब आप लोगों का बेस मजबूत हो जाएगा तो ना, तो इन किताबों को आप लोग बहुत बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। प्रीलिम्स हो, मुख्य परीक्षा हो, इंटरव्यू हो, ऑप्शनल हो, हर जगह आप लोगों को फायदा मिलेगा उसका।